देखिए Class-10th की एक्सरसाइज 8.3 का क्वेश्चन नंबर थर्ड है। क्वेश्चन में हमसे बोला गया है if tan two A equal to cot A minus eighteen degree where two A is an acute angle, find the value of A. तो क्वेश्चन के अंदर हमसे बोला गया है कि टेन टू ए जो है वो cot A minus eighteen degree के इक्वल है, where two A is an acute angle. तो जो यहाँ पर टू ए आया है, टू ए की जो वैल्यू है वो क्या है, 90 डिग्री से कम है। टू ए एक एक्यूट एंगल है और एक्यूट एंगल कौन से होते हैं, जो 90 डिग्री से कम होते हैं। तो टू ए जो है वो एक एक्यूट एंगल यानी कि टू ए की वैल्यू जो है वो 90 डिग्री से कम है। यहाँ पर टू ए यूज़ हुआ है। आगे हमसे बोला गया है find the value of A, तो हमें यहाँ पर ए की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। अब देखिए जब भी इस तरह का क्वेश्चन होता है कि यहाँ पर टेन हो और यहाँ पर कोट हो और हमें किसी की वैल्यू फाइंड करनी हो, तो आप एक काम ये कर लिया करें, या तो टेन को कोट बना लिया करें या इस कोट को टेन बना लिया करें। तो आप एक काम ये करा करें कि इस टेन को कोट बना लें। तो अगर कभी भी टेन को कोट बनाना होता है तो, अ, जो है कोट टेन को कोट लिखकर इस एंगल को 90 में से माइनस कर दिया जाता है, ठीक है, इक्वल टू, तो यहाँ पे 90 माइनस टू ए कर दिया, जो भी एंगल था इसके साथ उसको माइनस कर दिया, और यहाँ पर कितना आया कोट ए माइनस एट्टीन, ठीक। अब क्या करेंगे, दोनों तरफ से कोट कोट है उसको हटा देंगे, यहाँ पर आ जाएगा 90 माइनस टू ए और इक्वल टू आ जाएगा ए माइनस एट्टीन। अब आप जो है ए ए वालों को एक तरफ कर लो, तो टू ए इधर आके माइनस का ए आ जाएगा इक्वल टू माइनस एट्टीन और इधर आके माइनस के नाइन्टी, तो माइनस के कितने हो जाएंगे थ्री ए और इक्वल टू माइनस के हो जाएंगे वन ज़ीरो एट। तो माइनस से माइनस खत्म। जब आप यहाँ से ए की वैल्यू निकालेंगे तो वन ज़ीरो एट और अपॉन में थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, वन थ्री सिक्स ज़ा एट्टीन, ठीक है। तो ए की वैल्यू कितनी आ चुकी है थर्टी सिक्स डिग्री। तो अगर आप देखते हैं तो जो ए है उसकी वैल्यू थर्टी सिक्स आ चुकी है, और जब ए की वैल्यू थर्टी सिक्स आ चुकी है तो यही हमें निकालना था, यही हमें फाइंड करना था। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ और बोली गई थी कि टू ए जो है वो एक्यूट एंगल है। अगर आप यहाँ पर टू ए की अब वैल्यू निकालें तो टू मल्टीप्लाई ए की वैल्यू थर्टी सिक्स आई है, तो वो कितना आ जाएगा सेवेंटी टू डिग्री। तो आप देखें तो सेवेंटी टू जो होता है वो नाइन्टी डिग्री से कम होता है, तो ये एक एक्यूट एंगल ही है, ये इसका आंसर।